हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है best NOTES TUTORIALS में। और आज हमारा टॉपिक है एजुकेशन एंड PHILOSOPHY। ये आपका एलटी में टॉपिक है, जैसा कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। अगर आप लोगों ने अभी तक सिलेबस नहीं देखा है तो यहाँ पर आप लोग देखिए कि नेचुरलिज्म, प्रैग्मेटिज्म, इससे पहले आप लोग यहाँ देख लीजिए एजुकेशन एंड PHILOSOPHY, ये पहला टॉपिक आपका। इस शॉर्ट टॉपिक में जो मैं आप लोगों को करवाने जा रहा हूँ वो उसमें मैंने ये सारी चीजें इन्वॉल्व की हैं, लेकिन नेचुरलिज्म, प्रैग्मेटिज्म, आइडियलिज्म और रियलिज्म, इन चारों को हम डिटेल में भी स्टडी करने वाले हैं। ठीक है, तो आ जाते हैं यहाँ पर बात करते हैं एजुकेशन के एंड PHILOSOPHY के बारे में। सबसे पहले आप लेमैन की लैंग्वेज में समझिए, इसको एक ऐसा टर्म मत मानिए कि ये कोई बहुत बड़ा टर्म है, वैसे होने के लिए बहुत बड़ा टर्म है, लेकिन सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे बहुत छोटे से, जैसे कि एजुकेशन एंड PHILOSOPHY। PHILOSOPHY का मतलब समझिए आप सबसे पहले कि PHILOSOPHY होता क्या है। PHILOSOPHY एक थॉट प्रोसेस है, मींस एक विचार करने का एक तरीका है। उस तरीके से आप क्या करेंगे, विचार करेंगे किसी चीज के बारे में, फिर उससे एक सेट ऑफ रूल्स बना लेंगे, जैसे कि वो आपका दर्शन हो जाएगा उस चीज के प्रति। मींस आपने सेट ऑफ रूल्स बना लिए और वो क्या हो गया आपका, उसी को आप अपना दर्शन कहेंगे। जैसे कि मैं कहूं कि सेल फोन के बारे में, अगर आपका विचार है कि सेल फोन एक बुरी चीज है, इससे लत लगती है, खराब होती है, या आपने एक सेट ऑफ रूल बना दिया, तो आपका दर्शन जो है सेल फोन के बारे में ऐसा है। किसी का दर्शन ये भी हो सकता है कि वो सोचता है कि सेल फोन क्या है, बहुत ही अच्छी चीज है और इससे हम अर्निंग भी कर सकते हैं, इससे हम चीजें इजी भी कर सकते हैं, कम्युनिकेशन इजी हो सकता है, तो ये हमारा दर्शन क्या है, उसके प्रति पॉजिटिव है। अब एक चीज को और समझिए, जैसा हमारा दर्शन होगा वैसा हम किसी को एजुकेट करते हैं। आपका क्लासरूम में जो दर्शन है वो किस तरह का है, देखिए यहाँ पर एक अगर मैं छोटा सा एग्जाम्पल ले लूं कि एक जो नेचुरलिज्म वाला है, अगर आपका दर्शन नेचुरलिज्म वाला है या प्रैग्मेटिज्म वाला है, आइडियलिज्म वाला है, आदर्शवाद हो सकता है, ठीक है, या आपका प्राकृतिकवाद हो सकता है। तो जैसा आपका दर्शन रहेगा, सपोज कीजिए नेचुरलिज्म, नेचुरलिज्म वाला कैसा सोचेगा, उसका दर्शन कैसा होगा, उसका दर्शन ये होगा कि वो किसी चीज को मीन्स बच्चे को अपने आप से सीखने देना चाहता है, वो उसको गाइडेड learning की तरफ नहीं ले जाएगा। तो इसीलिए क्या हुआ, जो प्राकृतिकवाद है उसको रिजेक्ट कर लिया गया न्यू एजुकेशन पॉलिसीज में। या आज हम किसी बच्चे को इस तरह से नहीं सीखने देना चाहते कि वो गिरेगा तो ही उसे पता चलेगा कि चोट लग गई है। या हम बात करें <clears throat> कि बच्चे को हम ये पता लगने देना चाहते हैं कि उसका हाथ जलेगा तो एक प्राकृतिकवादी वाला, प्रकृतिवाद वाला आदमी क्या करेगा, इंसान या teacher हम उसको बोले कि वो क्या करेगा, उसको जलने देगा और ये अपेक्षा करेगा उस बच्चे से कि अब इसने सीख लिया होगा। लेकिन हम इस तरह से नहीं, अब हम एक जो प्रैक्टिकल वाली बात आ जाती है, ठीक है, प्रैग्मेटिज्म वाली बात आ जाती है, व्यवहारिकवाद की बात आ जाती है, वहाँ पर हम क्या करेंगे, बच्चे को हाथ जलने के बजाय उसे ये बताएँगे कि आ, मतलब उसे एक एक्सपीरियंस दे देंगे उस तरह का, समझा के एक्सपीरियंस दे देंगे या वेट करेंगे उस एज का जब वो इन चीजों को समझ जाएगा, बाकी चीजों से उसे बचा के रखेंगे। ये क्या है, बेसिकली दर्शन के बारे में है और इसीलिए इसे आपके कोर्स में भी डाला है या बीएड में भी इसको पढ़ाया जाता है कि जब आप teacher बने तो आप प्रॉपर तरीके से अपने दर्शन के बारे में भी सोचें और ये भी सोचें कि जैसा मेरा दर्शन होगा वैसा मैं बच्चे को समझाऊँगा, ठीक है। तो उस इसी फैक्ट को चलते हुए अब बाकी चीजें अब आपको समझ में आ गया होगा कि दर्शन एक्चुअल में है क्या और उसका इंपॉर्टेंस क्या है हमारी teaching learning प्रोसेस में, और इसीलिए उसको क्या किया गया है, एग्जाम में डाला गया है या हमें बीएड training में उसको पढ़ाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बेसिकली हमें लगती नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट चीज है। अब यहाँ पर आ जाइए आप, आप लोगों ने कहा था कि हमें किसी ने कहा कि english में दिक्कत आ रही है, किसी ने कहा हमें हिंदी में दिक्कत आ रही है, तो मैंने आपके जो नोट्स बनाए वो टोटल नोट्स इस तरह से आपको मिलेंगे, वो हिंदी में भी हैं और english में भी हैं, ठीक है। बहुत मेहनत लगी है बट मैंने ये सोचा कि कहीं ना कहीं इसे कर लेना चाहिए। अब english कहीं पर अगर आपको ट्रांसलेशन में, बेसिकली हिंदी ट्रांसलेशन जो है थोड़ा सा हो सकता है एक परसेंट कहीं पर आपको हल्की सी दिक्कत आ सकती है, मीन्स जो वर्ड्स हैं वो क्योंकि बहुत मेहनत लगती है हिंदी वाले पार्ट में, जिन्होंने हिंदी टाइप की होगी आज तक उन्हें समझ में आ रही होगी ये बात। तो लेकिन अपना भी दर्शन यही है कि जब हम किसी चीज के अंदर घुसें तो उसे परफेक्शन के साथ में करें, तो अपना दर्शन मतलब मेरा दर्शन ये है चीजों को लेके, ठीक है। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं education and philosophy, relationship between education and philosophy. Alright, थोड़ा सा गला खराब है <clears throat> चलिए आगे चलते हैं। फिलोसफी की सबसे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं और इसका ओरिजिन देख लेते हैं। Philosophy is derived from Greek word philos, love and sophia, wisdom, meaning love of wisdom. ये फिलोस शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है। फिलोस का मतलब प्रेम है, सोफिया का मीन्स होता है ज्ञान, और जिसका अर्थ होता है ज्ञान का प्रेम। तो जो फिलोसोफर होते हैं उनको ज्ञान से प्रेम होता है, ऑब्वियस सी बात है। Origin, etymologically the word reflects the belief that philosophy is the love of knowledge and makes a person wise and love wisely. Means हम सिर्फ प्रेम नहीं करेंगे ज्ञान से, हम जो हमारा तरीका होगा वो क्या होगा, विवेक पूर्वक प्रेम करना होगा। कहने का मतलब हम उसके पीछे बुद्धि भी यूज करेंगे। किसी चीज के पीछे हम क्या करने वाले हैं, हम सिर्फ उस चीज के बारे में धारणा नहीं बनाएँगे, ठीक है, उस चीज के बारे में सिर्फ कुछ विचार नहीं करेंगे, उसके पीछे कुछ लॉजिक भी ढूंढेंगे, तब हम फिलोसोफर कहलाएँगे। अब देखिए हमारे चारों तरफ विचार तो हम भी करते हैं, लेकिन जब कोई किसी आदमी को हम विचारक कब कहते हैं, उसको फिलोसोफर कब कहते हैं, जब उसके विचार करने से कुछ निकलता है, कुछ सेट ऑफ रूल्स निकलते हैं और उससे किसी का भला होता है, तो हम उसको फिलोसोफर बोलते हैं। Otherwise we all are philosophers. हमारी भी कोई ना कोई फिलोसॉफी होती है, अच्छी हो सकती है, बुरी हो सकती है। Various meanings and purpose, meanings में देख लेते हैं। Philosophy can refer to method of thinking. देखिए मैंने क्या कहा, मेथड ऑफ थिंकिंग या दर्शन किसी विचार के एक तरीके या समस्या को सुलझाने का प्रयास हो सकता है। सिंपल तरीका, ठीक है, कोई भी समस्या हो सकती है उसके बारे में मैंने विचार किया। मैंने क्या कहा, फिलोसफी सिंपल सी सिंपल लैंग्वेज में यही है, किसी चीज को विचार करना मतलब हम उस चीज की फिलोसफी बना रहे हैं। अब वो किसी भी चीज के बारे में हो सकता है, जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया आपको आ, फोन का, आप दोस्त के बारे में सोच सकते हैं, किसी रिलेशनशिप के बारे में सोच सकते हैं, किसी बड़ी चीज के बारे में अपना दर्शन बना सकते हैं, राष्ट्र के बारे में बना सकते हैं, मींस कोई भी एक पर्टिकुलर चीज के बारे में अपना दर्शन बना सकते हैं। Purpose, it is concerned with the finding the deeper meaning. अब देखिए यहाँ पर आप लोगों को समझना है डीपर मीनिंग ऑफ प्रॉब्लम्स। बहुत बहुत इजी चीज की बात नहीं कर रहे हैं, आपको डीपर उस चीज में जाना है, गहरे अर्थ की खोज में अगर आप लगे हुए हैं तो आपको फिलोसॉफी के सेंस में आपकी बात की जाएगी या आपको फिलोसोफर कहा जा सकता है। Philosophy is importance in education. अब यहाँ पे बात आ जाते हैं, दर्शन ज्ञान को शिक्षा को समझने के लिए नहीं बल्कि शिक्षा तकनीकों का निर्धारण करने के लिए महत्वपूर्ण है। अब देखिए क्या जब एनईपी बना होगा तो कुछ जो फिलोसोफर होंगे आज के डेट के, या जो पुराने फिलोसोफर रहे होंगे जो आज नहीं है, उनकी फिलोसॉफीज को हमने लिया होगा। फंडामेंटल अंडरस्टैंडिंग जो है, ठीक है, उसको knowledge of philosophy is fundamental not only to understand education but also deciding teaching techniques. जैसे मैंने कहा, देखिए एक एग्जाम्पल दिखा बताता हूं। अगर आपका बिलीव है कि डंडा बजा के बच्चे पढ़ते हैं, ये आपका बिलीव है, तो आप ऑब्वियस सी बात है आपके हाथ में डंडा आ जाएगा, वो कहीं से आए लेकिन उस डंडे ने आ जाना है। अगर आपका बिलीव है कि बच्चे डंडे से नहीं पढ़ते हैं, ये आपकी फिलॉसफी, दो teacher है मान लीजिए, तो दोनों क्या है, डिसाइडिंग teaching टेक्निक्स। हो गई ये बात कि जो teaching टेक्निक है वो डिसाइड हो जाएगी आपकी फिलॉसफी से, इसीलिए teacher को सारी फिलॉसफीज बताई जा रही हैं कि भैया ये सारी फिलॉसफीज पढ़ के teacher बनो। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं यहाँ पे थोड़ा सा। In teaching the principle of the square root, the methodology used should not only focus on understanding but also on problem solving skills. अब हम किसी को क्या पढ़ा रहे हैं, वर्ग मूलांक के सिद्धांत पढ़ा रहे हैं, मीन्स वर्ग निकालना सिखा रहे हैं, तो हम उसको ये भी कर सकते हैं कि क्लास में बस उसको वर्गमूल निकालना सिखा लें।
अब हमें ये पता ही नहीं है कि रियल लाइफ में वर्गमूल कैसे निकाला जा सकता है, या हम बच्चे को ये हो सकता है कि हम उसे घन समझा रहे हों और या स्क्वायर समझा रहे हों, ठीक है, क्यूब क्यूब समझा रहे हों, तो क्या होगा, आ, ये हो सकता है कि हम उसे अपनी रियल लाइफ से जितने डिब्बे हैं वो डिब्बों के बारे में बताएँ, बॉक्स के बारे में बताएँ, फोन के बारे में बताएँ, टेबल के बारे में बताएँ, इवन जिस रूम में हम बैठे हैं उसके बारे में बताएँ। ये भी प्रैक्टिकल एक सोल्यूशन हो सकता है। तो हम प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स के बारे में उसको फोकस रखें, ठीक है, सिर्फ उसको स्क्वायर रूट निकालना या क्यूब के बारे में ना समझाएँ, बाकी सारी चीजें हो सकती हैं, ठीक है। ये सारी चीजें आप लोगों को समझनी है कि फिलोसफी का, देखिए जब आप पेपर सॉल्व कर रहे होंगे ना तो वहाँ पे कुछ ऐसे क्वेश्चन आएँगे जो कि आज तक कभी क्रिएट नहीं किए जाते हैं। जैसे कि आपने सीटेट में देखा होगा कि कुछ नए नए क्वेश्चन क्रिएट करके दिए जाते हैं। मीन्स उसका मतलब क्या होता है कि वो कहीं बुक्स में नहीं थे, उन्होंने प्रॉब्लम सॉल्विंग आपकी स्किल भी चेक की जाएगी एज अ teacher. आपकी क्या आपके अंदर वो स्किल है कि आप प्रॉब्लम सॉल्व कर पाओ? अगर वो स्किल आपके अंदर है तो एक आप अच्छे teacher बन जाएँगे, ठीक है। अब वही स्किल आपको बच्चे को देनी है और रियल लाइफ में भी जो जितना अच्छा problem solve problem solving skills के साथ में होगा, मीन्स जो समस्याओं को जितनी अच्छे से एड्रेस कर पाता है उन्हें उतनी अच्छे से सुलझा पाता है। रियल लाइफ में भी यही चलता हमारा, ठीक है। तो वो सारी चीजें बच्चे को पढ़ाई जा रही है। Question addressed by education philosophy. अब यहाँ पे जो क्वेश्चन एड्रेस किए जा सकते हैं या मतलब क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, क्या शिक्षा विचार के लिए एक मॉडल हो सकती है, ठीक है। Is education a means for improving human behaviour, means human behaviour को बदलने के लिए क्या हम एजुकेशन का सहारा ले सकते हैं? तो आपका आंसर क्या हो सकता है इसमें? Can education be model for thinking, और एजुकेशन क्या हमें थिंकिंग का जो हमारा प्रोसेस है उसे चेंज कर सकती है या उसमें हमारा हमारी मदद कर सकती है? Can education help us understand the universe and our place in it? क्या एजुकेशन हमें जो ब्रह्मांड है उसकी प्रकृति और हमारी उसमें जो स्थिति है उसको समझने में मदद कर सकती है? जैसे कि ये सारी चीजें क्या है, जब ये विचार हमारे दिमाग में होंगे, जब आप एनईपी पढ़ेंगे ना, एनईपी की training हुई थी हमारी, तो वाकई बहुत पसंद आया मुझे कि जो एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी है वो बड़ी जबरदस्त चीज लाए हैं, मतलब गवर्नमेंट बड़ी अच्छी चीज लाई है एजुकेशन में। ओवरऑल जो आज तक जो प्रोग्रेस रुकी हुई थी या हम जैसा सोचते थे, जैसा एक मतलब एक घुटन भरा जो माहौल होता था ना learning का, अभी शुरुआत में दिक्कतें आएँगी, अगले हो सकता है दस साल दिक्कत आए, लेकिन अगर इसको प्रॉपर तरीके से एनईपी को डाल दिया जाए एजुकेशन सिस्टम में तो एजुकेशन सिस्टम बहुत ही बेहतरीन चीज हो जाएगी, ठीक है। लेकिन चलिए उस पर हम एनईपी जब पढ़ेंगे तो उसमें सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर हम समझ रहे हैं फिलोसफी को। फिलोसफी को जब हम समझ रहे हैं, एजुकेशनल फिलोसफी को समझिए, और देखिए जब हम एजुकेशनल फिलोसफी का वो कर रहे हैं, एक एनालिसिस कर रहे हैं, तो हमें समझ में आ रहा है कि फिलॉसफी कितनी जरूरी चीज होती है। जब हमारा विचार होता है उस तरह का हम काम करते हैं, और जब हमारा जिस तरह का विचार होगा वैसा एजुकेशन सिस्टम हम डेवलप कर लेंगे। ठीक है, जैसा मैंने एग्जाम्पल आपको एक शॉर्टकट एग्जाम्पल दिया था, मतलब समझने के लिए कि आप डंडे में विश्वास करते हैं, आप क्लास में डंडा लेके जाएँगे। आप डंडे के पर विश्वास नहीं करते हैं तो आप बिना डंडे के भी पढ़ा लेंगे और अच्छा पढ़ा सकते हैं। ये सारी फिलॉसफीज हैं। फंक्शंस ऑफ philosophy, philosophy के काम क्या क्या होते हैं? एनालिसिस होता है, विश्लेषण करना होता है, और सिंथेसिस भी होता है, संश्लेषण करना भी होता है। इसे सिंपल तरीके में समझिए, जब हम किसी चीज का एनालिसिस करते हैं तो हम उसको तोड़ते हैं, मीन्स बांट देते हैं उसको चीजों को, और जब हम सिंथेसिस करते हैं तो जोड़ देते हैं। जैसा कि सपोज कीजिए आपको कंप्यूटर को study करना है, आप क्या करेंगे, कीबोर्ड को study करेंगे, माउस को study कर रहे हैं, आपने पहले कंप्यूटर को ब्रेक कर दिया, सीपीयू, यूपीएस, माउस और कीबोर्ड, इतनी चीजों में कर लिया, कुछ वायर वगैरह भी जोड़ लिया आपने। अब सारी चीजें आपने हटा दी, अब आपने सारा एनालिसिस कर लिया सारी चीजों को, तो अब उसे एक कंप्यूटर बनाने के लिए आपको सारी चीजों को फिर से जोड़ देना है। अब आपको सारी चीजें समझ में आ जाएँगी, अच्छा ये चीज इस तरह से होती है। Same thing happens when we are educating someone. जब हम किसी को एजुकेट कर रहे हैं तो आप इस बात को समझिए कि पहले आपको बच्चे के हर व्यवहार को तोड़ना पड़ता है और फिर समझना पड़ता है कि जैसे एक बच्चा है, अब हम उसे सिर्फ एज अ होल school में देखें, वो दुखी है, आज वो पढ़ना नहीं चाहता है, उसकी क्लास में आज उसकी मन स्थिति ठीक नहीं है, उसको परिवार में उसका जो आ, मैं खुद कहूँ तो एक बच्चा ऐसा था कि जो बहुत ही सेंसिटिव बच्चा था और वो मेरे पास ट्यूशन पढ़ने आता था, ठीक है, यहाँ पे जो मैं फ्री ट्यूशन क्लासेस लेता हूँ तो उसमें वो बच्चा आता था, पहले वो बड़ा अच्छा रहता था, खुश मिजाज था, मुझे लगता था कि ठीक है सारी चीज़ें अच्छी चल रही थी उसकी life में, उसकी फैमिली कंडीशन के बारे में मैं जानता था, उसके फादर जो था हैवी ड्रिंकर थे, तो वहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ रही थी, उसके फादर ने ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर ली थी घर में कि वो बच्चा अंदर ही अंदर घुट रहा था। और फिर धीरे धीरे क्या हुआ, एक हफ्ते तक उस बच्चे ने सभी से, अपने दोस्त सभी से बात करनी बंद कर दी और वो एक मेंटल डिप्रेशन कंडीशन में चला गया था। जब उससे बात हुई, बच्चों ने मुझे बताया उसके बारे में, तो मैंने उससे जब बात की तो लगभग डेढ़ घंटा रोया होगा वो बच्चा, ठीक है, कॉन्टिन्यूअस रोया होगा। उसके बाद उसने मुझे अपनी जो प्रॉब्लम थी वो बताई, आज वो बहुत ठीक है, जो भी किया होगा। लेकिन मैंने भी उसको क्या किया, पहले एनालिसिस किया उसके बारे में कि इस बच्चे को डायरेक्ट, देखिए किसी को डायरेक्ट सजेशन देना अलग चीज होती है, लेकिन जब हम उसको एनालिसिस करके उसके लिए एक रास्ता बनाने की कोशिश करते हैं ना किसी बच्चे के लिए क्लास में, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है हमारे लिए एज अ teacher, ठीक है। किसी बच्चे को आप पीट के सही कर सकते हैं, पीटना कोई बुरी बात नहीं है। किसी बच्चे को आप पीट कर उसे और उसकी जो स्थिति होगी ना वो खराब हो जाएगी। तो आपको कहीं ना कहीं एनालिसिस करना है। एजुकेशन सिस्टम में बहुत चीजें समझ में आती है। देखो, philosophy serves as an analytical tool helping to break down complex issues into manageable parts. हम क्या करते हैं, जो समग्रीय भाग है, ठीक है, जटिल मुद्दों को क्या कहेंगे, समग्रीय भागों में विभाजित करने में मदद करता है। विश्लेषणात्मक उपकरण के रूप में हम उसे यूज करते हैं, ठीक है। तो ये एक दर्शन, जैसा मैंने कहा आपको कि आपका दर्शन है, आप क्लास में बच्चों को किस तरह से डील करते हैं, आप जाएँगे क्लास में और देखिए ये जब आपको ये पूरा टॉपिक समझ में आ जाएगा ना तो फिर आपको facts भी याद होने लग जाएँगे। तब आपको facts याद नहीं करने पड़ेंगे कि ओके इसके पार्ट एनालिसिस होता है, सिंथेसिस होता है, सिंथेसिस के अंदर क्या होता है, एनालिसिस क्या होता है। अगर आपने एक बार इसको प्रॉपर समझ लिया पूरे टॉपिक को, तो फिर आप लोगों को ज़्यादा इसमें याद करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर कोई नया तरीका, तरीका का क्वेश्चन आप लोगों को बन के आता है वहाँ पे, तो आप उसको, उसका भी एनालिसिस कर सकते हैं और वो हो जाएगा आपका। अब चलिए बात आते हैं सिंथेसिस करने में। It also function as synthesis bringing together various aspects of form of coherent whole. अब जो हमने कहा कि संश्लेषण एक अलग-अलग पहलुओं को संबद्ध संपूर्णता बनाने के रूप में भी कार्य करता है। कहने का मतलब कि यह जितने पहलू हमने अलग-अलग किए थे उसको एक संबद्ध रूप में हमने क्या कर लिया, संपूर्ण तरीके से एज अ होल उसको बना लिया। तो होपफुली आपको एनालिसिस और सिंथेसिस का पार्ट भी समझ में आ गया होगा कि जो फिलोसफी के अंदर आ, हम क्या करते हैं, फंक्शन क्या-क्या होता है। पहले हम चीजों को एनालिसिस करते हैं और फिर उनको सिंथेसिस करके अपना एक सोल्यूशन बनाते हैं। अब इसका एजुकेशन में कहाँ पार्ट है, हम अगर क्लास का एक जो टॉपिक पढ़ा रहे होते हैं तो बच्चे के लिए हम पहले उसको ब्रेक, ब्रेकआउट करते हैं, उसको ब्रेक डाउन करेंगे। ब्रेक डाउन करने के बाद उसको वापस हम क्या करते हैं, एक साथ कर लेते हैं, तो बच्चे को फिर चैप्टर पूरा समझ में आ जाता है। जैसे कि यहीं पर आप समझ लीजिए मैंने क्या किया है, एग्जाम्पल के साथ आपको आ, मतलब समझाने की कोशिश किया, होपफुली कि I I could make you understand about this. Alright, so hopefully it's helpful to you. अब आगे चलते हैं, education and philosophy inter relationship. अब मैं ये सारी चीजें ऑलरेडी आप लोगों को चीजें बता चुका हूं, बट कुछ टेक्निकल चीजें हैं उनको आप समझिए। एजुकेयर एंड एजुसेर एंड एजुकेटम, तीन वर्ड जो है उनको आप लोग समझ लीजिए कि ये तीन वर्ड कोई सा भी आप लोगों को पूछा जा सकता है। हो सकता है कि ये पूछा जाए कि एजुकेशन, एजुकेशन वर्ड कहाँ से डिराइव हुआ है, कहाँ से उसकी अवधारणा निकली है, तो आप लोग इस चीज को समझ सकते हैं। एजुकेयर का मतलब क्या है, नरिश, ब्रिंग अप, या किसी को पालना, पालना की जगह पालना है, ठीक है, उसका पोषण करना मीन्स केयर मीन्स से समझ लीजिए आप, सीधे सीधे केयर से समझ लीजिए कि जो ये केयर वर्ड है ये क्या है आपका।
ओके, आज मैंने वैसे पेन यूज नहीं किया है और होपफुली कि आप लोगों के को थोड़ा इंटरेस्टिंग लगा हो चैप्टर। थोड़ा सा पेन यूज करने से ये होता है कि इंटरेक्शन बढ़ जाता है, ठीक है। जब हम किसी को देख नहीं रहे होते हैं तो थोड़ा सा इंटरेक्शन बढ़ाने के लिए हम मार्क अगर करते रहें तो समझ में आती है चीज़ें। और आज मैं ये चैप्टर ही इतना मीन्स जुड़ाव मुझे महसूस हुआ कि लगातार मैं बोलता हुआ चला गया। Educare means to nourish और to bring up, educere means to lead forth और ड्रॉ ड्रॉ आउट, इसका मतलब बाहर निकलना होता है। इन वर्ड्स का आप जस्ट याद कर लीजिए, इनका पालन पोषण करना होता है। एजुकेटम का combines E inward to outward and duco means developing और प्रोग्रेसिंग। इसका ध्यान रखना, यहाँ पे ई से और ड्यूको से मिलकर बना हुआ है और ई का मतलब होता है इनवर्ड टू आउटवर्ड। मीन्स हम एजुकेटम में जो ई है ना उसे अंतर्मुख से बाहर की ओर और ड्यूको विकास की, विकास या प्रगति का संयोजन इसको कहा जाता है। आगे चलते हैं, इट्स अबाउट नर्चरिंग। नर्चर पोषण करना, ये क्या करते हैं हम, पोषण कर रहे होते हैं और श्रेष्ठता को। अब देखिए ये कितनी अच्छी बात लिखी है, समग्र अर्थ में शिक्षा व्यक्ति में श्रेष्ठता को पोषण करने और उसे पूर्ण व्यक्तित्व विकास के लिए उत्तेजित करने के बारे में। मीन्स एक जो बच्चा हमारे पास है उसके अंदर कुछ ना कुछ श्रेष्ठ चीजें होती हैं, कुछ ना कुछ बहुत ही बेस्ट उसके अंदर जो चीज है उस चीज को हम निकालें। इसका एग्जाम्पल देखिए, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसमें जो हमारा मीन्स जो गुरुकुल पद्धति है उसको डालने की कोशिश की गई है। और उसमें एक एग्जाम्पल बहुत अच्छा लगा मुझे कि जो गुरु द्रोणा हो, गुरु द्रोण होते हैं, जो हमारे ट्रेन, ट्रेनर थे, उन्होंने एक एग्जाम्पल बताया था कि जो गुरु द्रोण थे उनके पास क्या थे, पांच शिष्य थे, ठीक है, पांचों शिष्य थे और पांचों शिष्यों को उन्होंने सारी चीजें सिखाई, सारी चीजें सिखाई, लेकिन हर कोई क्या थे, कोई किसी का बहुत ही एक्सीलेंट कोई क्या था, धनुर्धर था, आर्चरी में बहुत ही अच्छा था, तो उन्होंने क्या किया, आर्चरी सिखाई। कोई गदा बहुत अच्छा चलाता था, नकुल सहदेव जो थे वो तलवारबाजी वाले थे, तो उन्हें तलवार बहुत अच्छा सिखाया उनको, ठीक है। जो राजनीतिज्ञ थे उन्हें राजनीतिज्ञ बनाया। लेकिन एक ऐसा बेसिक चीजें थी जो सा, सारी सबको आता था, मतलब आर्चरी तो इस इनको भी आती थी सभी को, लेकिन जो अर्जुन थे उनको क्या किया गया, आर्चरी में उनका वो जो बेस्ट था, जो श्रेष्ठ था, उसको क्या किया, बनाया गया श्रेष्ठ, मीन्स उसको और ज्यादा उसको पोषित किया गया। तो ये जो गुरुकुल सिस्टम था उसमें ये सारी चीजें चलती थी। अब आ जाते हैं एजुकेशन रोल इन डेवलपमेंट।
विकास में शिक्षा की भूमिका, अज्ञान से ज्ञान तक शिक्षा व्यक्तियों को अज्ञान से ज्ञान की ओर ले जाती है। As we know that ignorance to knowledge तक हम जाएँगे। इनर एबिलिटीज जो हमारी आंतरिक क्षमताएँ होती है, यह व्यक्तियों की आंतरिक क्षमताओं, अनुभवों और समझ की पहचान को विकसित करने में मदद करती है। ये हमारी जो इनर एबिलिटीज हैं, जैसे अभी मैंने आप लोगों को बताया कि जो हमारी इनर एबिलिटीज हैं, कि सपोज कीजिए कि मैं एथलेटिक क्वालिटी का हूँ और मुझे एथलीट में बड़ा, मतलब एथलेटिक्स मुझे आनी चाहिए, तो एज अ teacher मेरा रोल ये है कि जब मेरे पास 40 student हो, अब होने के लिए ये होता है गवर्नमेंट सिस्टम में जब आप लोग आएँगे और हमारी तरह 120 बच्चे आप लोगों को क्लास में मिलेंगे तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन फिर भी एज अ teacher आप लोगों की ये जिम्मेदारी है, जो भी teacher बने वह इस जिम्मेदारी को समझे कि जो 120 बच्चे हैं उनकी वजह से आप एग्जिस्ट करते हैं, उनकी वजह से आप teacher हैं, ठीक है। तो आप लोगों की एक जिम्मेदारी तो ये बनती है कि ये 120 में को आप जो इंटरेस्टेड हो या आप जिस चीज, जिस जितना ज्यादा आप मोटिवेट कर सकते हैं उनको मोटिवेट कीजिए और उनको उनका जो बेस्ट है उसे बाहर निकालिए, उनकी जो आंतरिक क्षमताएँ हैं उन्हें कॉन्टिन्यूस साल भर रीड कीजिए, एक दिन नहीं कि एक दिन हमने लिस्ट बनाई और सोचा कि नहीं एक दिन में हम सबका देख लेंगे किसकी क्या वो होगा, नहीं। जैसे कि अभी अभी गवर्नमेंट का एक प्रेरणा पोर्टल शुरू हुआ है, प्रेरणा पोर्टल में उसमें हर बच्चे का school में क्या करना है, एट स्किल्स को ऐड करना है। मतलब गवर्नमेंट ने ये बोला है कि एट स्किल्स को लाइन वाइज क्या करना है, बच्चे का भरना है कि बच्चे के अंदर सबसे अच्छी क्वालिटी क्या है उसे रखना है, फिर उसके बाद सारी चीजें करनी है। तो इस तरह के जो आ, निकल रहे हैं चीजें वो थोड़ी पजलिंग होती है school में, teachers के लिए बहुत सारा काम होता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो उसको फिलॉसफी जो है ना वो इसके पीछे काम कर रही होती है और जो फिलॉसफी है वो एजुकेशन को गाइड करती है। एम रिलेशन विद फिलॉसफी, अब दर्शन के साथ संबंध क्या है, वैसे मैं सारी चीजें आप लोगों को ऑलरेडी ऊपर बता बता दी है। Aims of education philosophy helps define the aims of education. जैसी हमारी फिलॉसफी होगी वैसे हमारे एम्स होंगे एजुकेशन के, वैसे हमारा उद्देश्य हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप ये मान के चलिए कि जो ग्रीक होते थे, ग्रीक ने क्या किया था, ग्रीक लोग पोइट्री को बैन कर दिया उन्होंने अपने उसमें, मीन्स राज्य में पोइट्री, मतलब कोई पोइट नहीं होगा, कोई ड्रामा नहीं होगा, कोई ड्रामेटिस्ट वगैरह पोइट वगैरह सभी को क्या कर लिया, बैन कर लिया था उन्होंने। क्यों कर लिया था? क्योंकि उन्हें सिर्फ वॉर से मतलब था, सिर्फ युद्ध से मतलब था, इसलिए उन्होंने कहा कि ये सारी चीजें नहीं होनी चाहिए। अब क्या काम कर रहा है यहाँ पे, फिलोसफी तो काम कर रही है, उन्होंने वॉर पे फोकस किया, उसके फिलोसफी के अकॉर्डिंग उन्होंने आ, उसी तरह का एजुकेशन सिस्टम खड़ा कर लिया आप लोग अपने लिए, ठीक है। हम लोगों ने अगर हम देखें कि जो गुरुकुल पद्धति है वहाँ पे अलग तरह के फिलोसफी थी, उस तरह का काम उन्होंने किया। युद्ध भी जरूरी था लेकिन साथ में ब्रेन भी जरूरी था, इसलिए पुराण और उपनिषद चीजें डाली गई एजुकेशन सिस्टम में। करिकुलम, फिर करिकुलम फिलोसफी जैसी होगी वैसे करिकुलम बन जाएगा, पाठ्यक्रम वैसा ही तो बनेगा जैसा दर्शन होगा। आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, बहुत ईजी हो गया होगा अब तो, बिल्कुल आप लोगों को समझ में आने लगी होंगी चीजें कि ये सारी तो आप खुद भी समझ सकते हैं, एक बार पढ़ लेंगे टेक्निकल वर्ड्स भी क्लियर हो जाएँगे। <clears throat> शिक्षण के तरीके, दर्शनीय विचार पाठ्यक्रम कैसे आयोजित किया जाए इस पर प्रभाव डालते हैं। जैसे कि मतलब जो और शिक्षण के तरीके जो teacher student मैंने कहा आपको यहाँ पे आ जाते हैं। मेथड्स ऑफ teaching तो हो ही गया, शिक्षण के तरीके भी फिलोसफी या जो दर्शन होता है उस पर डिपेंड करते हैं। teacher student रिलेशनशिप ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। Philosophy informs the relationship between teacher and student. अब जो देखिए अभी जो पिछला था एनसीएफ जो था, एनसीएफ 2005 आप लोगों ने पढ़ा होगा सीटेट वगैरह के लिए, आप लोग तो सभी सीटेट क्वालिफाई है, तो एनसीएफ 2005 को आप जानते होंगे। वहाँ पे teacher की पोजीशन क्या थी? teacher की पोजीशन थी एज अ फैसिलिटेटर, फैसिलिटेटर माना गया था, ठीक है, teacher को, और अभी भी फैसिलिटेटर ही माना जाता है। फैसिलिटेटर का मतलब ये होता है कि हम कुछ देंगे, जैसे कि सपोज कीजिए आप सभी पढ़े लिखे लोग हो, लेकिन कुछ लोग जैसे आप लोगों ने कोर्स ज्वाइन किया, कोर्स ज्वाइन क्यों किया? ऐसा तो है नहीं कि आप ये कोर्स नहीं बना सकते थे, आप भी ये सारी चीजें निकाल के सारी चीजें जोड़ के आप अपना भी बना सकते थे सारे नोट्स, लेकिन आपने किसी teacher को चूज किया अपने लिए कि वो आपको फैसिलिटेट फैसिलिटेट करे, चीजों को प्रोवाइड करे। क्यों? क्योंकि आपको अपना टाइम सेव करना था, ठीक है, आपको अपना टाइम सेव करना था। तो और आपकी एक प्रॉब्लम थी, टाइम से टाइम प्रॉब्लम हो रही थी, उसको सेव करने के लिए आपने एक teacher चूज किया। तो यही एक बच्चा है, उसने इस teacher को इसलिए चूज किया इस बच्चे ने कि वो जहाँ पे उसकी समस्याएँ होंगी उनको फैसिलिटेट करेगा, उनको सॉल्व करेगा, उनका एनालिसिस करेगा, सिंथेसिस करेगा, क्योंकि इस बच्चे के पास ना तो इतनी बुद्धि है और ना ही इतना टाइम है, ठीक है। तो ये सारी चीजें फैसिलिटेट करने के लिए एक जो गाइड होता है, teacher का जो एक संबंध है आज की डेट में वो क्या था, एक गाइड की तरह है। गुरुकुल पद्धति में teacher एक पिता की तरह भी काम करता था, ठीक है। दर्शन शिक्षक छात्रों के बीच में संबंध को परिभाषित करने में मदद करता है, भूमिका अंतरक्रियाओं की परिभाषा करता है, मीन्स उन चीजों के बारे में बताता है कि अब एक teacher क्या करने वाला है, क्या करेगा। आगे चलते हैं, inter relationship between philosophy and education, दोनों के बीच में आपसी संबंध क्या है, supplementary and integral integral relationship definition आप लोगों ने देख ली है। दर्शन और शिक्षा के बीच एक पूरक और पूरक संबंध है। कहने का मतलब है दोनों शिक्षा, अगर अगर हम इसको शिक्षा मान लें, इसको PHILOSOPHY मान ले, एजुकेशन और PHILOSOPHY मान ले, दोनों के दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। मतलब जब जिस तरह की एजुकेशन होगी उस तरह की PHILOSOPHY बनेगी, जिस तरह की PHILOSOPHY होगी उस तरह का एजुकेशन होगा। होपफुली इट मेक्स सेंस. ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। दार्शनिक सिद्धांतों का अनुप्रयोग, जो दार्शनिक सिद्धांत इससे पहले बने हैं, शिक्षा में बहुत सारे दर्शन के सिद्धांत हैं और उनको हम करते हैं। जैसे एप्लीकेशन ऑफ फिलोसॉफिकल थ्योरीज आप देखेंगे आगे चल के हम लोग देखते हैं। जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि जो अभी हम नीचे पढ़ने वाले हैं, लेकिन और डिटेल में आप लोगों को ये जो है, आप लोग यहाँ पे देखिए, ये जो है सिद्धांत, इन सिद्धांतों की यहाँ पर बात हो रही है कि जैसा सिद्धांत होगा वैसा ही आपकी क्या होगी, एजुकेशन हो जाएगी। अब देखिए, मानव जीवन का विकास, दर्शन मानव जीवन के विकास का साधन है। सिंपल सी बात है कि जैसा हमारा दर्शन होता है वैसा विकास की तरफ चलते हैं हम। अब कुछ ऐसी भी रेसेस हुई है कि जिनका जीवन का विकास की तरफ उनका कुछ ध्यान नहीं था, विनाश की तरफ ध्यान था, ठीक है, तो वो एक अलग चीज हो गई। उन, उनका विनाश की तरफ था, किसी का विकास की तरफ था। शिक्षा की भूमिका, शिक्षा उस लक्ष्य को प्राप्त करने में एक साधन के रूप में, तो एक साधन के रूप में अब कई बार ऑप्शंस आ जाते हैं, ठीक है, शिक्षा की भूमिका के, के बारे में आ जाएगा, ऑप्शन में एक साधन आ जाएगा, साधन के रूप में आ, काम करती है, दर्शन द्वारा निर्धारित किया गया है। परस्पर आवश्यक संबंध, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। Development of human life, role of education, education plays a role means to achieve the aims determined by the philosophy, जो हमारे एम्स है उनको करेंगे। जे एस रॉस, अब कुछ जैसे इनका पर्सपेक्टिव देख लेते हैं। इन्होंने इनका कंपैरिजन जो किया था उसको एक, उन्होंने कहा कि दोनों एक सिक्के के दो पहलू हैं, ठीक है। एक तरफ अगर एजुकेशन है तो दूसरी तरफ क्या है, PHILOSOPHY है। मीन्स दोनों चीजों को अलग नहीं किया जा सकता। ध्यानार्थी बनाम क्रियाशील, मतलब एक इंसान क्या था, यहाँ पे देखिए कंटेम्पलेटिव वर्सेस एक्टिव साइड। दर्शन जो है वो ध्यान है, मतलब हम जब दर्शन की बात कर रहे हैं तो हम बातों की बात कर रहे हैं, हम विचारों की बात कर रहे हैं, ठीक है। विचार, जब विचार आ रहा है तो क्या हो रहा है, अब विचारों में कोई खोया हुआ है तो वो दर्शन कर रहा है किसी चीज के बारे में, मीन्स उस चीज को एनालिसिस कर रहा है, उस चीज के बारे में सोच रहा है, डीप रहा है, लेकिन कुछ कर नहीं रहा। और लेकिन जब हम उसने सोच ली सारी चीजें, अब वो उसको एक्टिव पार्ट में ले आता है, उसको यहाँ उसने एक्टिव साइड में ले आता है, तो वही शिक्षा बन जाती है। जो काम कर रहा है वो क्या है, वही उसका आ, शिक्षा का पार्ट हो गया। मीन्स अगर हम विचार कर रहे हैं तो हम दर्शन बना रहे हैं, लेकिन अगर हम उसी विचार को, उसी दर्शन को यूज करके कुछ प्रोडक्टिव कर रहे हैं तो वही हमारी शिक्षा बन जाती है। आगे चलते हैं। PHILOSOPHY is the okay, इसके बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। आ, शिक्षा के लिए मार्गदर्शन, देखिए शिक्षा जो हमारा गाइडेंस फॉर एजुकेशन जो हमारी फिलोसफी है वो गाइड कर रही है। अब देखो घुमा फिरा के वही बातें हैं, सारी चीजें एक ही जैसी बातें हैं, लेकिन आप लोगों को दर्शन है ही है। अब दर्शन है क्या? दर्शन तो यही है कि हम एक चीज का एनालिसिस कर रहे हैं और यहाँ पर भी हम एनालिसिस ही कर रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं दर्शन क्या है। और देखिए सिर्फ एग्जाम पर्पस के लिए पढ़ेंगे कि यार इसके अंदर क्या चीज निकलेगी, क्या चीज निकलेगी एग्जाम लाइक, तो उससे क्या होगा, आपका जो इंटरेस्ट होगा ना वो खत्म हो जाएगा। इससे बढ़िया है knowledge के लिए पढ़िए, एग्जाम ऑटोमेटिकली निकलेगा और आप एक ही टॉपिक के साथ घंटों बिता सकते हैं। मीन्स सिलेबस के साथ आप आराम से घंटों पढ़ाई कर सकते हैं बिना टेंशन लिए। दर्शन जीवन के लक्ष्य को निर्धारित करता है, ये हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। एम, सिखाने के सिद्धांतों का अनुप्रयोग, जो हमने क्या किया, प्रिंसिपल्स जो बनाए थे, देखिए गाइडेंस फॉर एजुकेशन तो है ही, लेकिन जो हमारे सिद्धांत हैं, जो सिद्धांत हैं उनको भी इंप्लीमेंट कैसे किया जाएगा उसके पीछे भी दर्शन काम करेगा। जो थ्योरीज हैं, सिद्धांत हैं, उनको कैसे किया जाएगा। सच्ची शिक्षा की बात बात करें हम, प्रैक्टिकेबिलिटी की बात करें, ठीक है, कि एक्चुअल में true education is practicable only by true philosophy. अब एक जैसी मैंने कहा आपको कि अगर जैसी आपकी फिलोसफी होगी वैसी आपकी एजुकेशन हो जाएगी, या आप वैसी एजुकेशन बच्चे को देंगे। और इवन एज अ teacher ही नहीं, आप फादर की फिलोसफी देखिए, ठीक है, जैसी एक्चुअल में फिलोसफी होती है आदमी की, जैसे मेरी फिलोसफी ये है कि बच्चे चाहिए, तो मेरा बेटा दो साल का है, उसे भी मैं कुछ ना कुछ करवाता ही रहता हूँ, कूदता रहता है या उसे कुछ करवाने की कोशिश की जाती है, क्योंकि ये मेरी फिलोसफी है कि बच्चे बच्चा छोटा है, जैसे कि उसे आ, पूरी अभी दो साल में उसे पूरा जो इंडियन स्टेट्स हैं, इवन मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ कई बार इंडियन स्टेट मैप में, ठीक है, लेकिन उसे पूरा का पूरा मैप याद हो गया है, वर्ल्ड मैप उसे आधा याद हो गया है, है ना, स्टेट्स उसे, स्टेट की कैपिटल्स उसे याद हो गई। क्यों? क्योंकि हमारी फिलॉसफी थी कि बच्चे को जितना जल्दी हम learning प्रोसेस में डालेंगे उतना उसका ब्रेन क्या होगा, फालतू चीजों से बाहर निकलेगा। अब इस फिलॉसफी के चलते हमने उसे जब वो सिर्फ एक ही साल का था तो हमने उसको मैप का मैप पर उंगली रखना सिखा दिया था, ठीक है, उसे कलर वाला मैप लाके दे दिया, वो कलर के साथ खेलता था। तो आपकी जैसी फिलॉसफी होगी, आप इवन अपने बच्चे को वैसा ट्रीट करोगे। आप इवन हस्बैंड वाइफ, अगर आप हस्बैंड वाइफ जैसे आपकी फिलॉसफी होगी एक दूसरे के प्रति, ठीक है, अगर आप सोचते हैं कि ठीक है कि होता है कई जगह कि आप खुद को सुपीरियर मानते हैं और दूसरे को मानोगे कि ये मतलब she is inferior to me और he is inferior to me, तो आप एक दूसरे को एक दूसरे का पूरक भी मान सकते हो और ये भी मान सकते हो कि भैया सिरदर्द है, ठीक है, जी का जंजाल है, और शादी। तो आप एक दूसरे को पूरक भी मान सकते हो, एज अ फ्रेंड भी आप अपना जीवन निर्वाह कर सकते हो और आगे बढ़ सकते हो जीवन में, अच्छा मीन्स अच्छे एक्सपीरियंस गेन कर सकते हो लाइफ के। तो ये आपका दर्शन है जीवन के प्रति। वही शिक्षा में हम आ जाए तो वहाँ पे हमारी प्रैक्टिकेबिलिटी है। ट्रू एजुकेशन तभी मिलेगी जब ट्रू फिलोसफी होगी। जो वेरियस एस्पेक्ट हैं एजुकेशन के, उनके बारे में उनका निर्धारण कैसे होगा, वो फिलोसफी के ही जरिए होगा। जो जैसे फिलोसफी होगी वैसे हम मूल्य निर्धारण करेंगे। Great philosophers as educationist, great philosophers are great educationist such as Plato. अब देखिए प्लेटो बहुत ही अच्छे teacher थे, ड्यूवी हो गया, रूसो हो गया, गांधी हो, गांधी जी हो गया और अरविंदो घोष हो गए। तो ये सारे इनको हम study करने वाले हैं, ठीक है। डिटेल में study इनके नोट्स तैयार हैं, डिटेल में study इनके जो फिलोसफीज हैं उनको हम करेंगे। देखिए आप लोगों ने देखा जो बड़े फिलोसोफर हैं वो बड़े एजुकेशनिस्ट भी हुए हैं, मीन्स कहीं ना कहीं उन्होंने अपनी थ्योरीज दी, वो आज काम आ रही हैं, उसी के हिसाब से हम काम कर रहे हैं। Education is the dynamic side of philosophy. जैसा कि मैंने कहा कि ये एक्शन साइड है। क्या है? एक्शन, क्रियाशील। मीन्स आप क्रियाशील साइड को हम क्या कहेंगे? देखिए क्रियाशील जो है, क्रियाशील साइड विचार के दो चीजें हैं। देखिए विचार है, अगर वो क्रियाशील है तो वही क्या हो जाती है, वही शिक्षा बन जाती है। और विचार अगर सिर्फ विचार तक सीमित है, विचार अगर क्या है, विचार तक सीमित है, वो दर्शन बन जाता है। और दर्शन और शिक्षा एक दूसरे के क्या है, पहलू हैं, और दूसरे एक दूसरे को क्या करते हैं, support करते हैं और एक दूसरे को बनाते या बिगाड़ते हैं। इतना होपफुली आप लोगों को इतना तो समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं, आगे चलते हैं, philosophy and methods of teaching. अब यहाँ पे हम डिटेल में देखेंगे, थोड़ा बहुत डिटेल में, इतना डिटेल नहीं जाएँगे, लेकिन फिर भी एक शॉर्ट में अगर आप इनको भी कर लेंगे तो आपको वो वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। आइडियलिस्ट school, आदर्शवादी, इसमें क्या होता है, पारंपरिक तरीकों जैसे व्याख्यान तरीका को आदर्श अध्ययन का आदर्श माना जाता था। मीन्स जो व्याख्यान का तरीका होता था, एक teacher आगे बैठ जाएँगे और अपना क्या करेंगे, अपना ज्ञान सबको देंगे, students को सभी को अपना ज्ञान दे देंगे। उसके बाद इनकी टेंशन है कि ये कैसे उसको करें। ये ट्रेडिशनल मेथड था, लाइक लेक्चर मेथड को ट्रेडिशनल मेथड बनाया जाता है। अब देखिए आइडियलिस्ट school होगा, उनका मेथड ये था तो यही हम अप्लाई करेंगे। View on teaching, importance of teacher centred method. यहाँ पे क्या था, जो आइडियलिस्ट school होते थे वहाँ पे teacher सेंटर्ड क्या होती थी, एजुकेशन होती थी। यहाँ पे शिक्षक को केंद्रित किया मान लिया जाता था। अब आ जाते हैं प्राकृतिकवादी विचारधारा में। इसमें जो प्रमुख तरीका है वो स्व अध्ययन था, ठीक है। वहाँ पे सेल्फ study मेथड को क्या किया गया, एम्फेसाइज किया गया, मीन्स उसको जोर दिया गया कि भाई बच्चा खुद से सीखे। <coughs> सॉरी तो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। View on teaching role of teacher as a facilitator and guide यहाँ पे जो teacher है वो भी क्या है फैसिलिटेटर और गाइड है। अब आ जाते हैं प्रैग्मेटिक school जो व्यवहारिक विचारधारा है। इसमें गतिविधि, समस्या समाधान, परियोजना प्रोजेक्ट वर्क्स ये सारी सारी चीज़ें आ जाती है। Problem solving and project methods ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाती है। View on teachings focus on democratic freedom यहाँ पे आपको लोकतांत्रिक स्वतंत्रता पर ज़ोर दिया जाता है। इंप्लीमेंटिंग चाइल्ड सेंटर मेथड यहाँ पे ये चाइल्ड सेंटर्ड होते थे। तो आप लोग इसे थोड़ा सा नोट डाउन कर लेना और फिर इनको इसी तरह से याद कर लेना। एक बार पीडीएफ की देखिए मैं आप लोगों को एक स्पीड रीडिंग के बारे में भी आप लोगों को बता दूँ कि स्पीड रीडिंग जब आप करेंगे स्पीड रीडिंग का सीधा सा कॉन्सेप्ट ये होता है कि एक चीज सपोज़ कीजिए एक चीज को एक घंटे में आपको एक बार पढ़ना है, उसकी बजाय आप एक चीज को एक घंटे में पाँच बार पढ़ लीजिए। यहाँ आप धीरे धीरे समझते हुए पढ़ रहे थे, यहाँ पे आपने खाली रीडिंग किया तो आपकी जो learning होगी वो यहाँ बेटर होगी बजाय कि यहाँ की। तो आपको धीरे धीरे कभी नहीं पढ़ना है, हमेशा बहुत तेज़ी से पढ़ने की आदत बनाइए, जिससे कि ये पीडीएफ अगर आप पढ़ते हैं, ये आपके सिक्सटीन पेजेस की पीडीएफ है तो इसमें मुझे लगता है हार्डली आपको इस पूरी पीडीएफ को पढ़ने में seven minute five to seven minute लगने चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं लगना चाहिए। तो स्पीड रीडिंग पर आपको भरोसा रखना है। ओवरऑल रिलेशनशिप के बारे में बात करते हैं। दर्शन शिक्षा के तरीकों के साथ साथ गहरा तरी, तरीकों के साथ गहरा संबंध रखता है। सारी चीज़ें हम देख चुके हैं इनको। Relationship between teacher and learner ठीक है, अगर हम importance of the relationship essential in education education में बहुत इसकी ज़रूरत है, ठीक है। शिक्षा प्रणालियों में शिक्षक और छात्रों के बीच संबंध की आवश्यकता होती है। teacher का जो रोल है उसे आप लोगों ने देख लिया है। एक शिक्षक केवल एक सामग्री विशेषज्ञ नहीं है, बल्कि वास्तव में एक दार्शनिक भी है जो सीधे छात्रों को प्रभावित करता है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। एक teacher की जो philosophy होती है वो बच्चे को बहुत ज्यादा इम्पैक्ट करती है, डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली। जैसे आप teacher, जैसा आपकी सोच होगी वैसा आपके बच्चे, जो 120 बच्चे या 100 बच्चे आपकी क्लास में बैठे होंगे, उसको कहीं ना कहीं उसी तरह का आप इंसान बना देंगे, जैसा आप उसके साथ में इंटरेक्शन करेंगे, जैसा आप उसके आ, साथ बातें करेंगे, जैसा आप क्लास, एक एक teacher होता है वो अपना चैप्टर पढ़ा के निकल जाता है, एक बच्चा ऐसा होता है जो जीवन के जो वैल्यूज हैं, ठीक है, उनके बारे में भी बात करता है, उनके उन क्लास के उन्हीं चैप्टर्स को वैल्यूज से जोड़ के पढ़ाता है तो दोनों चीज़ों में बड़ा फ़र्क हो जाता है। Views from different philosophical schools, idealism के बारे में बात करें, यहाँ पे सख्त अनुशासन आ, किया जाता था teacher के द्वारा। नेचुरलिज्म में देखते हैं, नेचुरलिज्म में यहाँ पे एम्पल ऑफ फ्रीडम, यहाँ पे बिल्कुल ही कुछ ज़्यादा ही फ्रीडम दे दी जाती थी, ठीक है। और प्रैग्मेटिज्म में क्या है, यहाँ पे offers new and innovative opportunities, यहाँ पे हम व्यवहार व्यवहारिक जो दर्शन था उसमें क्या किया जाता है, focusing on change as ultimate reality and directing actions towards achieving change, shaping learners behaviour accordingly. और जैसा जैसा व्यवहारिक वाद में क्या होता है, जैसे जैसा बच्चे के लिए आ, में जो बदलाव आते हैं उनको ही क्या किया जाता है, निर्देशित किया जाता है, उसी के अनुसार हम अपनी शिक्षा देते हैं। अब देखिए influence of philosophy on relationship, dependence on philosophical principle, जो दार्शनिक सिद्धांत पर संबंध का प्रभाव। अब जो जैसा दोनों के बीच में संबंध है वो हम ऑलरेडी ऊपर काफ़ी बार इन चीज़ों को हम डिस्कस कर चुके हैं। दर्शन के साथ आ, इसका संबंध है, ठीक है। फिलोसफी शिक्षक और छात्रों के बीच एक सामंजस्यपूर्ण संबंध बनाने के लिए दर्शन का एक निकट संबंध होता है। मीन्स जैसा दर्शन लेके हम क्लास में जाएंगे, school में जाएंगे, वैसा हम शिक्षकों के व्यवहारिक पैटर्न, शासनशील, लोकतांत्रिक और लेसेस शिक्षकों के व्यवहारिक पैटर्न स्वतंत्र नहीं है, बल्कि शिक्षा में उस विशेष शैक्षिक दर्शन का प्रयोग परिचायक है। कहने का मतलब यह है यहाँ पर कि जो देखिए शासनशील, अगर आप बहुत ही स्ट्रिक्ट teacher हैं तो आप क्या करेंगे, उसी तरह का ऑटोक्रेटिक या डेमोक्रेटिक लाइजेस फेरी जो बिहेवियरल है उसको आप लोग बच्चे के ऊपर थोपोगे या मीन्स उसी हिसाब से डील करोगे। और जो डिटरमाइनिंग educational प्रोग्राम्स और जिस तरह की फिलोसफी आपकी होगी उसी तरह के आपका educational पैटर्न्स आप लोगों के बनेंगे। और एथिक्स, दर्शन का संपूर्ण प्रभाव, आप लोग ये सारी चीज़ें आप लोगों को अब तो क्लियर हो चुकी होंगी, मुझे लगता है कि अब बिल्कुल क्लियर हो चुकी होगी। तो ये आपका वीडियो था दर्शन पर और एजुकेशन पर, और होपफुली कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।